बिस्मिल्ला इर्मान रहीम वेलकम टू सरकारी जॉब गुरू दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे के जो इंस्पेक्टर इंलेंड रेविन्यू की जॉब्स आई हैं उसमें हम कर रहे थे सेल्स टेक्स तो चैप्टर 6 हमारा आज का टॉपिक है इसमें जो सेल्स टेक्स ऑफिसर्स हैं उनके पावर्स कोन कोन से हैं तो इंलेंड रेविन्यू का एफिसर्स सिर्फ वही पावर इस्तमाल कर सकता है जो उसको और वही फराइज इंजाम दे सकता है कि जो इस एक्ट के तेहत उसे फराम किये गए हैं यानि इस एक्ट में उसके पावर्स और उसके फराइज जो हैं वो स्पेसिफाइ कर दिये गए हैं और उसी के तेहत उसने चलना है वो उससे बाहर नहीं जा सकता और वो अपने सावाडिनेट या जो मातहत हैं उनके जो कह सकते हैं कि अखियारात हैं वो हर पोस्ट के हिसाब से इसको यह ना वो डिफाइंड होते हैं यानि वो अगर इन्वेस्टिकेशन साइड पर है तो हो वहाँ पर उसके पावर्स अलग होंगे यानि वो किसी चीज़ को अरेस्ट करवा सकता है जबत कर सकता है तो इस तरह से अगर वो administrative side पर है तो वो एक अलग उसके powers होंगे अगर वो audit की side पर है तो वहां उसके powers अलग होंगे तो ऐसे नहीं है कि एक खास powers है कि यह जो officer है इसका यह power है बस ऐसे नहीं है power जो है ना वो designation के हिसाब से deputation के हिसाब से change होते रहते हैं तो इसमें कोई fix वो नहीं है लेकिन board जब भी चाहे officer से यह power वापिस भी ले सकता है यह नहीं है कि एक बार उसको जो powers मिल गई वो बस उसके अपने तोर पर इस्तमाल करेगा यह नहीं है फिर है 32 में delegation of power delegation of power में है पहले नमबर पे board या chief commissioner वो भी board की मर्जी से एक notification जारी करेगा जिसमें नाम और designation के साथ बताया गया होगा कि A में देखें कि additional commissioner या deputy commissioner के इक्तियारात इस्तमाल कर सकता है किसके commissioner IR के यह दोनों additional commissioner या deputy commissioner inland revenue है वो किसके इक्तियारात इस्तमाल कर सकता है वो commissioner जो इस से उपर होता है इन दोनों से उसके इक्तियारात इस्तमाल कर सकता है अगर वो chief commissioner या board उसको writing में करेगा कि भई हाँ ये commissioner के power इन इनको delegate कर दिये गए है फिर अगर B की बात करें तो B में क्या कह रहा है deputy commissioner या जो उनका assistant commissioner है वो किसके power इस्तमाल कर सकता है वो additional commissioner क power इस्तमाल कर सकता है इसी तरह जब उसको delegate कर दिये जाएंगे power return notification में फिर वो इस्तमाल कर सकता है इसी तरह जो assistant commissioner है वो deputy commissioner के power इस्तमाल कर सकता है जब उसको delegate किये जाएंगे और D में है कि कोई भी दूसरा officer वो किसके power इस्तमाल कर सकता है वो assistant commissioner के power इस्तमाल कर सकता है ये D में था तो अगर point number 3 पर आएं तो इसमें कहा है कि अब जिस officer को ये power मिले हैं यानि delegate होकर आए हैं notification के थुरू आए हैं तो वो मजीद इन power को delegate नहीं करेगा वो मजीद अपने junior को ये power नहीं दे सकता जो उसको delegate होकर मिले हैं ठीक है तो वो उसको इस्तमाल करेगा उसको delegate नही कर सकता अब है appointment of authority appointment of authority कमें ये है कि इस act यानि sales tax act के मकासित को पूरा करने के लिए board कुछ officers को appoint करेगा यानि sales tax का जो act है उसका जो काम करेंगे उसके लिए board कुछ officers जाहर सी बात है वो appoint कर सकता है तो उसमें क्या है एक chief commissioner होगा inland revenue का और एक commissioner होगा और एक commissioner inland revenue appeals के लिए होगा जो separate होगा और additional commissioner inland revenue ये भी उस जो है वो इसमें board में शामिल होगा और फिर deputy commissioner inland revenue, district taxation officer inland revenue, assistant commissioner, assistant director audit inland revenue और inland officers फिर superintendent और फिर इसी तरह audit officer और inspector और दूसरे officers ये इसका हिसा होगे फिर two में क्या कह रहा है कि chief commissioner inland revenue services और commissioner inland revenue services बोर्ड के जेरे असर होगा बोर्ड इनकी supervision करेगा और ये बोर्ड को answerable होंगे और जो commissioner है वो chief commissioner के जेरे असर होगा यानि सबसे powerful जो है वो chief commissioner है उसके अंडर में commissioner है और ये दोनों जो है ना वो FBR के अंडर में होगे के chief commissioner को जो power काम बोर्ड ने सूंपेगा वो ही कर सकता है यानि इस मेरे बोर्ड करेगा ये के चीशे दिदिन इख है का करेगा जो उसके पावर्ड को ये सारी चीशे इंधियरों करेगा 3 में है कि इस से नीचे के जो भी officers है कमिशनर के अंडर काम करेंगे और फिर 4 में है कि additional commissioner inland revenue services के अंडर में जो भी उस से lower हैं वो उसके अंडर में होंगे यानि जो कमिशनर के अंडर में हैं कमिशनर उनको करेगा और फिर अगर जो जो डेप्टी कमिशनर है या एडिशनल कमिशनर है उसके अंडर में जितने भी नीचे जो भी है उनको वो कंट्रोल करेगा यानि अब कमिशनर ये नहीं है कि सारे ये अफिसर्स को जो है न वो डील कर रहा है इंस्पेक्टर से लेके असिस्टन कमिशनर सबसे वो बात चीत नहीं करेगा वो सिर्फ टॉप लेविल के जो मैनेजमेंट है या जो एड्मिनिस्टेशन है उन से सिर्फ और सिर्फ बात करे और वो ही उसको जवाब दे होंगी बाकी जो है न वो लोवर वो जो चीज़ हैं वो डील करेंगे उस चीज़ को आगे अगर 30 A में आएं तो यह क्या है कि डारेक्टर जनल इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिकेशन इन्लेंड रेविन्यू अब यह क्या होता है डारेक्टर में कौन कौन शामिल होगा उसमें डारेक्टर एडिशनल डारेक्टर डेप्टी डारेक्टर असिस्टन जो डारेक्टर हैं और उसके इलावा जो दूसरे ऑफिसर्स हैं वो उसमें शामिल होंगे और उनको अपॉइंट कौन करेगा उनको बोर्ड अपॉइंट करेगा बोर इसमें कौन-कौन से होंगे इसमें जो ऑफिसर्स होंगे वो होगे डारेक्टर चरनल यानि जो डारेक्टर्स हैं एडिशनल डारेक्टर्स डेप्टी डारेक्टर असिस्टेंट डारेक्टर्स और दूसरे जितने भी ऑफिसर्स जिनको बोर्ड अपॉइंट करेगा वो इसके members होंगे और इसी तरह 30C की अगर बात करें यानि डारेक्टर जर्नल ट्रेनिंग और रिसर्च तो इसमें कौन-कौन से होंगे इसमें भी जो है न वो डारेक्टर होंगे additional director deputy director assistant director और जोतने भी officers जो board appoint करें 30D में director general of valuation इसमें कौन-कौन होगा इसमें भी डारेक्टर होंगे additional directors होंगे और फिर deputy director assistant director सब में यही composition होगी बाकियों में भी अगर आप देखें तो यही कंपिनिशन है सबसे उपर जो ना इस तो यह डारेक्टर रेट का जो head होता है वो director होता है और उसके अंडर में जितने भी officers आते हैं इस तरह director general of input output coefficient organization इसमें भी director additional director और यही officers आते हैं and powers and function of directorate power of function में कहा है कि इनके power of rise board देख करेगा जिसके लिए वो notification जारी करता है separately कि हाँ भई यह यह इस directorate का power है इसके बाहर यह नहीं जा सकते तो उमीद करते हैं कि यह powers और appointment की वीडियो आपको पसंद आई होगी इसके बाद भी हम और भी ज्यादा वीडियो में बनाऊंगा next वीडियो आप देख सकते हैं कि internal audit पैनल या special audit पैनल वो क्या होता है वो उसके वीडियो यह उपर आप लिंक को आपको नजर आ रहा होगा तो यह भी इसको विजिट करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्यू झालो